आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखिए बच्चों, इसमें क्या है ना, एक विद्युत परिपथ दिया है, है ना। ये विद्युत परिपथ आपको दिखाई दे रहा है और इस परिपथ में हमको कुल प्रवाहित होने वाली धारा का मान ज्ञात करना है। तो यहाँ पर आप देखिए हमको क्या दिखाई दे रहा है, देखिए तीन प्रतिरोध दिखाई दे रहा है, ठीक है, पाँच, दस और ये तीस ओम का, ठीक है। अब ये तीनों किसमें है, समांतर क्रम में है, ठीक है। तो पहले तो हम लोग क्या कर लेते हैं, इसका तुल्य प्रतिरोध निकाल लेते हैं, ठीक है, इस विद्युत परिपथ का तुल्य प्रतिरोध। तो देखिए ये समांतर क्रम है ना, तो समांतर क्रम में जब होता है, ये समांतर क्रम में कैसे है, ये देखिए आप, ये सभी प्रतिरोध का जो पहला सिरा है ना, ये देखिए एक कॉमन पॉइंट से मिला है, इसको मैं बिंदु ए नाम दे देता हूँ। और दूसरा सिरा जो होता है, सभी का जो दूसरा सिरा है दूसरे कॉमन पॉइंट से मिला है, तो इसको हम लोग बोलेंगे समांतर क्रम में। तो यहाँ पर देखिए तुल्य प्रतिरोध, मान लो ये आर है, इस पूरे परिपथ का विद्युत तुल्य प्रतिरोध आर है। तो कैसे निकालेंगे, सबका व्युत्क्रम का योग करते हैं, एक बटा आर बराबर हो जाएगा एक बटा पाँच, एक बटा दस और एक बटा तीस, ठीक है। ये देखिए लग, सभी का लघुत्तम समापवर्तक लगभग तो साठ आएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा बारह, ये छः आ जाएगा और ये दो आ जाएगा, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा बारह छः अट्ठारह दो बीस, है ना, बीस बटा साठ और बीस तिया साठ, ठीक है। तो ये एक बटा तीन आया, एक बटा आर बराबर एक बटा तीन, इसका मतलब क्या है, आर बराबर तीन ओम, ठीक है। तो ये तो तुल्य प्रतिरोध हमको प्राप्त हो गया। अब देखिए हमको धारा का मान ज्ञात करना है ना, तो हमको पता है जो परिपथ का जो V बराबर I इंटू आर होता है ना, ओम के नियम से हमको पता है, है ना, ओम नियम से हमको पता है ये ऐसा होता है, ठीक है। तो यहाँ से I बराबर हमको क्या मिल जाएगा, V बटा आर। V यहाँ पर कितना दिया है, देखिए छह वोल्ट का बैटरी है ना, तो छह बटा तीन मतलब कितना हो जाएगा दो एम्पियर, ठीक है। तो इस परिपथ में जो कुल धारा प्रवाहित होगी कितनी होगी, दो एम्पियर, ठीक है, यही इसका उत्तर हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।